हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब channel पे। साथियों, आज की डेट में बात करने वाले हैं IT के उन वैकेंसी के बारे में जिसका फॉर्म अभी भी भरा जा रहा है। अर्थात जो छात्र IT का मार्कशीट व सर्टिफिकेट वेबसाइट से डाउनलोड कर लिए या किसी भी तरह से उनके पास IT का मार्कशीट और सर्टिफिकेट आ चुका है तो वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जी हाँ, अभी जो फॉर्म इस समय भरा जा रहा है, तीन फॉर्म ऐसे हैं जो रेलवे डिपार्टमेंट के अंतर्गत जारी किया गया, जो ऑल इंडिया की तरफ से वैकेंसी निकल के आ रही, किसी भी आप राज्य के रहने वाले फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले फॉर्म की बात करें तो NFR का जो फॉर्म है अभी भी भरा जा रहा है। इसका फॉर्म भरने का जो डेट जारी किया गया था, ये फॉर्म भरने शुरू हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं एक छः एक छः दो हज़ार बाईस से आपका फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है और ये जो फॉर्म भरा जाएगा तीस छः दो हज़ार बाईस तक फॉर्म भरा जाएगा। तो जितने भी छात्र हैं जो ITI के छात्र हैं फॉर्म को भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं। इसमें यदि वैकेंसी की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो सीट इसमें है छप्पन सौ छत्तीस सीटों पर ये वैकेंसी निकल के आ रही है। जितने भी छात्र हैं फॉर्म को भर लीजिए, ऐसा मौका आपको नहीं मिलेगा और ऐसा आपको इतने सीट पर वैकेंसी आपको कभी भी नहीं देखने को मिलेगी। ऐसा यहाँ पर पहली बार NFR की तरफ से जारी किया गया है। यदि क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप यहाँ पर नीचे आ जाइए, नीचे आप स्क्रॉल करते हुए चलेंगे तो आपको क्वालिफिकेशन डिटेल्स देखने को मिल जाएगी और साथ ही साथ ट्रेड भी देखने को मिलेगा, किन किन ट्रेड के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर डिवीजन के अंतर्गत बात करते हैं किस किस डिवीजन में कितनी वैकेंसी निकाली गई है। तो देखिए इसमें machinist, welder, fitter, diesel mechanic, electrician, इसके बाद रेफ्रिजरेटर एंड एसी मैकेनिक और electronic mechanic, electrician, lineman, information technology, electronic system maintenance, carpenter, plumber, painter, other बहुत सारे यहाँ पर ट्रेड दिए गए। इसमें यदि आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें साथियों यदि बात करते हैं क्वालिफिकेशन और उम्र की तो देखिए इसमें ज़्यादातर उम्र नहीं मांगा गया। पंद्रह से जो छात्र चौबीस वर्ष के अंतर्गत आते हैं वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और मैंने हर एक फॉर्म का अप्लाई करने का भी प्रोसेस बता रखा है, तो आप चाहें तो मोबाइल से भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तीनों वैकेंसी का फॉर्म मोबाइल के द्वारा कैसे भरा जाता है सब कुछ आपको जानकारी देखने को मिल जाएगा। जैसे आप स्क्रॉल करते हुए यहाँ पर नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन भी देखने को मिल जाएगा। बहुत सारे छात्र पूछते हैं कि सर इसमें डिप्लोमा चाहिए या आपको क्वालिफिकेशन चाहिए, लेकिन इसमें जो फॉर्म निकल के आ रहा है उसमें दसवीं पास जो छात्र हैं और साथ ही साथ जो छात्र ITI किया है, ध्यान रखिएगा दसवीं में आपका पचास परसेंट मार्क होना चाहिए और ITI में कोई भी परसेंटेज की मांग नहीं की गई है। तो आप ITI और कंप्लीट कर चुके हैं तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें यहाँ पर एनएफआर की तरफ से जो वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया इसमें जनरल और ओबीसी के लिए सौ रुपये रखा गया है, बाकी अदर के लिए यहाँ पर कोई भी पेमेंट फीस नहीं रखी गई है। तो ये तो आपका हो गया फर्स्ट फॉर्म जो कि आपका फॉर्म भरा जा रहा है। अब यहाँ पर दूसरे फॉर्म की बात करते हैं। देखिए मैं ये सारे यहाँ पर जानकारी व्हाट्सअप ग्रुप में भेज दिया हूँ और सारे व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो जाइएगा। इसके बाद दूसरे नंबर की यहाँ पर बात करें वैकेंसी की, तो दूसरे नंबर पर यहाँ पर आ रहे रेलवे रिक्वायरमेंट सेल के अंतर्गत वैकेंसी का नोटिफिकेशन, जो फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ था अट्ठाईस पाँच दो हज़ार बाईस से और ये जो फॉर्म भरा जा रहा है सत्ताईस छः दो हज़ार बाईस तक फॉर्म भरा जाएगा। तो जो भी छात्र इसमें भी फॉर्म को भरना चाहते हैं फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें यदि बात करें वैकेंसी की, कितने यहाँ पर सीटों पर वैकेंसी निकल के आई रही है, तो नीचे आप स्क्रॉल करते हुए चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Western Railway के लिए जो वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किए गए टोटल 3612 सीटों पर ही आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 3612 है और उसमें छप्पन सौ था, तो आप इसमें भी भर सकते हैं उसमें भी भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। उम्र की इसमें बात करें तो इसमें जो उम्र मांगा गया पंद्रह से चौबीस साल के छात्र जो हैं वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और उनका जो उम्र है वो काउंट किया जाएगा सत्ताईस छः दो हज़ार बाईस से उनका उम्र काउंट किया जाएगा। जिसमें एस सी एस टी वालों के लिए पाँच वर्ष की छूट है और जो छात्र ओबीसी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए तीन साल की छूट रखी गई है। इसके बाद साथियों आप नीचे आ जाएंगे स्क्रॉल करते हुए, यहाँ पर बात करें कि यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, तो क्वालिफिकेशन इसमें भी आपका दसवीं पास है और इसमें आपका जो टेक्निकल क्वालिफिकेशन रखा गया है वो ITI पास रखा गया है। इसमें जो है एनसीबीटी वाले भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और एससीवीटी वाले भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर ट्रेड की बात करें किन किन ट्रेड के छात्र इसमें फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिटर के छात्र, वेल्डर के, टर्नर के, मैकेन मशीनिस्ट के, इसके बाद कारपेंटर और नीचे आप आ जाएंगे तो आपको देखने को मिलता है पेंटर, इसके बाद मैकेनिक डीजल और इसके बाद mechanic motor vehicle, programming and system administration assistant और यहाँ पर मैकेनिक रेफ्रिजरेशन, एसी मैकेनिक के जो भी छात्र हैं वो भी भर सकते हैं, इलेक्ट्रीशियन के भी भर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के भी, वायरमैन के भी और यहाँ पर मैकेनिक जो कि एलटी केबल के अंतर्गत जो छात्र के हैं वो भी भर सकते हैं, पाइप फिटर, इसके बाद प्लम्बर, ड्राफ्टमैन सिविल और स्टेनोग्राफर से जो छात्र के वो भी भर सकते हैं। इसमें यदि बात करें क्वालिफिकेशन की तो इसमें आपका दसवीं पास प्लस यहाँ पर IT मांगा गया है, तो ध्यान रखिएगा आप दसवीं पास हैं और ITI कंप्लीट कर चुके हैं तो आप आसानी से फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आ जाएंगे साथियों तो इसमें भी आपको जानकारी दिया गया है कि यहाँ पर फॉर्म फीस कितना लगेगा, जिसमें भी आपका जो फॉर्म फीस रखा गया है सौ रुपये रखा गया है। जो छात्र यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करेंगे जनरल और ओबीसी के लिए सौ रुपये रखा गया और एस सी एस टी वालों के लिए यहाँ पर कोई भी फीस नहीं रखी गई है, नो फीस है, कोई भी आपको फीस देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये भी फॉर्म मैंने भरने का पूरा तरीका बता रखा है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां से आप वीडियो देख लीजिएगा मोबाइल के द्वारा कैसे फॉर्म को फिलअप किया जाता है।
इसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको इसके बारे में अदर जानकारी भी देखने को मिल जाती है। कुछ यहाँ पर गाइडलाइन है और यहाँ पर सिलेक्शन की बात की गई है। तो सिलेक्शन जो इसमें आपका होने वाला कोई भी एग्जाम नहीं होगा, ये आपका मेरिट बेस पे आपका यहाँ पर वैकेंसी निकल के आ रही है और मेरिट बेस पे आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है। टेंथ प्लस आपका जो ITI का मार्कशीट है उसके अंतर्गत एक मेरिट तैयार की जाएगी और उसी पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, जो छात्र फॉर्म को भरना चाहते हैं भर सकते हैं। और इसमें भी एन और एस दोनों छात्र फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल यहाँ पर एनसीबीटी और एससीवीटी वालों के लिए यहाँ पर निकाली गई है, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप दोनों लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। ट्रेनिंग पीरियड जो आपका इसमें रखा गया एक साल का ट्रेनिंग पीरियड है। जो भी फॉर्म निकल के आता है उसमें ज़्यादातर एक साल का ही रखा गया है, तो रेलवे में आपको एक साल की ट्रेनिंग दी जाएगी, ये काफ़ी अच्छी बात है। इसके बाद यहाँ पर यदि बात करें अप्लीकेशन की कि ये जो अप्लीकेशन है कहाँ से भरा जाएगा फॉर्म, तो ये आपका W W W R R C W R dot com की ऑफिशियल वेबसाइट से भरा जाएगा। ये तो हो गया साथियों दो नंबर, मतलब कि दो दूसरा फॉर्म आपका हो गया रेलवे की तरफ से। तीसरे फॉर्म की बात करें तो देखिए तीसरा फॉर्म जो यहाँ पर निकल के आ रहा है ये आपका SECR की तरफ से जारी किया गया, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं।
इसमें यदि बात करें वैकेंसी की तो आप स्क्रॉल करते हुए नीचे चले जाइए। इसमें जो वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया टोटल चार सौ पैंसठ यहाँ पर सीट इसमें खाली है। यदि ट्रेड की बात करें साथियों, किन किन ट्रेड के छात्र इसमें फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो कारपेंटर है, कोपा है, ड्राफ्टमैन सिविल है, इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, फीटर है, मशीनिस्ट है, पेंटर है, प्लम्बर है, इसके बाद mechanic, refrigeration and air conditioning है, सीट मेटल वर्क है, स्टेनो इंग्लिश एंड यहाँ पर आपको हिंदी दोनों देखने को मिल जाता है। टर्नर भी है, वेल्डर भी है, वायरमैन भी है, गैस कटर भी है और नीचे आप आ जाएंगे तो आपको डिजिटल फोटोग्राफर भी देखने को मिल जाता है। तो यदि आप इनमें से किसी एक ट्रेड से ITI किया है तो आप आसानी से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसमें यदि बात करें साथियों क्वालिफिकेशन की कि इसमें योग्यता क्या रखी गई है, तो इसमें आपका दसवीं पास रखा गया है, प्लस यहाँ पर आपका ITI कंप्लीट होना चाहिए। उम्र की बात करें साथियों तो यहाँ पर एज आप देख सकते हैं पंद्रह से चौबीस वर्ष के छात्र इसमें फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें एस सी एस टी वालों के लिए पाँच वर्ष की छूट है और जो छात्र ओबीसी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए तीन साल का छूट रखा गया है। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको फोर्थ नंबर पे इसके अप्रेंटिसशिप की यहाँ पर बात की गई है। इसमें आपको ट्रेनिंग के दौरान कितना पेमेंट दिया जाएगा और इसमें पीरियड आपका कितना होने वाला है। तो एक साल का आपका यहाँ पर चलने वाला है कोर्स और इसमें जो आपको यहाँ पर ट्रेनिंग के दौरान जो यहाँ पर पेमेंट दिया जाएगा वो जो भी रेलवे का रूल है उसके अंतर्गत आपको पेमेंट दिया जाएगा। नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर मेडिकल एग्जामिनेशन यहाँ पर सारी प्रोसेस दिया गया। तो जब आप इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे तो उसके बाद ये सारी प्रक्रिया चलने वाली है। यहाँ पर बात करें लास्ट डेट की कि ये जो फॉर्म है कब से कब तक भरा जाने वाला है, तो तेईस पाँच दो हज़ार बाईस से फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है और बाईस छः दो हज़ार बाईस तक ही आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो जो भी छात्र फॉर्म को भरना चाहते हैं भर लीजिएगा, लेकिन उससे पहले आपको अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। यदि आप रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं तो आप फॉर्म को फिलअप नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है उसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप आसानी से कर सकते हैं। और कोई भी आपको अदर जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी।